Everyone, I think I am losing my mind again. तो लैंग्वेज जो है वो दोबारा से ऊपर नीचे हो सकती है और अब की बार तो मैं अपोलोजाइज भी नहीं करूंगा बुरी लैंग्वेज के लिए, बिकॉज टॉपिक ही कुछ ऐसा है। आजकल बहुत सारे बच्चों को ये नोटिस आ रहा है आईआरसीसी की साइड से।
ये नोटिस आने का रीज़न है कि इमिग्रेशन ऑफिसर को लगता है कि स्टडी परमिट एप्लीकेशन के टाइम पे जो एप्लीकेंट है उन्होंने जो अपना ऑफर लेटर लगाया था कॉलेज का वो फेक था। तो ऑफिसर एक रिपोर्ट बना के भेजता है इमिग्रेशन मिनिस्टर को और उनका एक डेलीगेट होता है वो आपको बुलाता है इसमें प्रोसीडिंग में, और प्रोसीडिंग में डिसीजन लिया जाता है कि मिस रिप्रेजेंटेशन का बैन लगा के बाहर निकालना है या फिर आपको रहने देना है यहाँ पे।
अब सबको पता है कि इस तरह के जो केसेज होते हैं उनमें 99% एप्लीकेंट्स को पता भी नहीं होता कि उनका जो ऑफर लेटर वहां से एजेंट ने दिया है वो फेक है। बट फिर भी मेरा जो क्वेश्चन है वो जो एप्लीकेंट्स हैं या स्टूडेंट्स हैं जो यहाँ पे आते हैं उनसे है, इंटरनेट के इस जमाने में जिसमें सारे इंफॉर्मेशन जो है वो सोशल मीडिया पे अवेलेबल है, आपकी अकल में ऐसे कौन से पत्थर पड़े हुए हैं कि इंडिया जैसे देश में पैदा होके जहां पे पता है कि every other person is a scammer, आप लोग इतना बड़ा जो बेवकूफ बनवा लेते हैं अपना कि कोई आपको फेक ऑफर लेटर दे के यहाँ पे भेज दे और अब 3-4 साल बाद जब आपकी लाइफ यहाँ पे सेटल होनी शुरू हुई है या सेटल हो भी गई है, उसके बाद सडनली आपको ये पता चले कि आपका जो ऑफर लेटर है वो फेक था and now your life is turning upside down. गला फाड़ फाड़ के यहाँ पे हम बताने लग रहे हैं इतने टाइम से कि ऑफर लेटर को वेरीफाई करने का बहुत ही सिंपल तरीका होता है कि कभी भी जो कंसल्टेंट हैं या एजेंट हैं आपके इंडिया में उनके अकाउंट में फीस मत डलवाएं। जब भी आप कॉलेज को फीस पे करते होते हैं तो उसमें स्टूडेंट आईडी जाता है आपका and you will know right away कि आपका जो ऑफर लेटर है वो जेन्युइन है या नहीं है। अगर वो जेन्युइन नहीं है तो कॉलेज आपकी फीस ही रिफंड कर देगा। तो 99% केसेज में वहां से कंफर्म हो जाता है कि आपका ऑफर लेटर जो दिया है वो फेक है या जेन्युइन है। इतने इंसिडेंट होने के बाद में और इतना जोर शोर से यहाँ पे बताने के बाद में तो इंसान वैसे भी समझदार हो जाए कि अगर ऑफर लेटर आया भी है उसके पास तो उसको वेरीफाई कर ले, चाहे वो स्टूडेंट पोर्टल के थ्रू करे, चाहे कॉलेज को मेल डाल के करे। यहाँ पे आने से पहले एक बार जो अपना ऑफर लेटर है उसको वेरीफाई कर ले। हैरानी की बात तो इसमें यह है कि सारे ही तो केसेस पंजाब से हैं। अब आधा पंजाब तो यहाँ पे बैठा है, जो यहाँ पे बैठे हैं वो आप लोग बता नहीं सकते जो इंडिया में बैठे हैं उनको कि भाई इस तरह के स्कैम भी हो रहे हैं और थोड़ा ध्यान भी रखना। I mean seriously, how is it even possible कि आज के टाइम में कोई इतना बड़ा फ्रॉड कर दे किसी के साथ में और बावजूद इसकी अवेयरनेस ना आए बच्चों में। दुनिया भर के केसेस आ रहे हैं पिछले एक हफ्ते से, बैक टू बैक कॉल्स आ रही हैं, कोई एक नहीं दो नहीं है, पचासों लोग हैं जिनको इस तरह के लेटर्स आए हैं और सबकी हालत सेम है। रातों की नींद उड़ी पड़ी है कि 3 साल हो गए, 4 साल हो गए यहाँ पे सेटल हुए, अब होगा क्या, क्या रिमूवल ऑर्डर आएगा या रहने देंगे यहाँ पे। तो अगर आप में से भी कोई ऐसा है जिसकी फैमिली में या दूर की रिश्तेदारी में, दोस्तों में कोई भी यहाँ पे आ रहा है स्टूडेंट वीजा अप्लाई करके, तो ये वीडियो जरूर उनको फॉरवर्ड कर दें और बोल्ड अक्षरों में उनको समझाएं कि किस तरह से उन्होंने अपना जो ऑफर लेटर है उसको वेरीफाई करना है और कौन-कौन सी गलतियां नहीं करनी है यहाँ पे आने के बाद।